नमस्कार दोस्तों, Rohit study इस यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों आज मैं आपके लिए सिन्धु घाटी सभ्यता का पहला पार्ट ला रहा हूं। दोस्तों प्रत्येक पार्ट में मैं 25-25 प्रश्न का वीडियो बना करके डालूंगा और ये सब वीडियो को मैं ट्रिक के साथ बताऊंगा। दोस्तों आप इन वीडियो के साथ अंत तक बने रहेंगे तो आपको एक ही बार में सब कुछ पूरा प्रश्न याद हो जाएगा। दोस्तों इससे पहले मैं प्रागैतिहासिक प्रश्नों का वीडियो यूट्यूब पे अपलोड कर दिया हूं और वह पूरा 7 पार्ट में है, करीब पौने दो सौ प्रश्न होगा। और दोस्तों उम्मीद करता हूं कि उन सब प्रश्नों को पढ़ने के बाद आपका 90% प्रश्न क्लियर हो जाएगा। तो दोस्तों वो सब वीडियो आप देखना चाहते हैं तो उनका भी लिंक इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, वो वीडियो आप यहीं से देख सकते हैं। तो दोस्तों हम बढ़ते हैं अपने पहले पार्ट के पहले प्रश्न की तरफ। प्रश्न 1, सिन्धु घाटी सभ्यता के शहरों की गलियां थीं। तो इसका ए सही होगा, चौड़ी और सीधी। दोस्तों ये तो आपको याद ही रहेगा, कोई भी गली चौड़ी और सीधी ही होती है। प्रश्न 2, सिन्धु सभ्यता के लोग मिट्टी के बर्तनों पर किस रंग का प्रयोग करते थे? तो इसका डी सही होगा, लाल रंग। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, मिट्टी का कोई भी बर्तन होता है जब उसे पका दोगे तो लाल ही हो जाता है। इस तरह से आप लाल याद रख लेंगे। प्रश्न 3, Harappa टीले का सर्वप्रथम उल्लेख किसके द्वारा किया गया? तो इसका ए सही होगा, चार्ल्स मैनसन। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे तो चालबाजी से मेंशन कर दिए, तो चार्ल्स मेंशन आपको याद रहेगा। प्रश्न 4, Harappa और मोहनजोदड़ो की खुदाई किसने कराई? तो इसका ए सही होगा, सर जॉन मार्शल। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, Harappa और मोहनजोदड़ो दूरी पर था तो आने जाने के लिए मार्शल का इस्तेमाल करते थे, तो मार्शल से सर जॉन मार्शल आप याद रख लेंगे। प्रश्न 5, सिन्धु घाटी सभ्यता में तराजू कहाँ से पाए गए? उत्तर लोथल से। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, जैसे आप किसी को तराजू देते हैं तो कहते हैं ना लो थाम, लो थाम से लोथल आप याद रख लेंगे। प्रश्न 6, सिन्धु घाटी सभ्यता का सबसे छोटा स्थल कौन सा है? इसका बी सही होगा, अल्लाह दिनों। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, आधा दिन, आधा दिन से अल्लाह दिनों आपको याद रहेगा। सिन्धु सभ्यता का सबसे छोटा स्थल है। प्रश्न 7, सिन्धु सभ्यता का काल क्या माना जाता है? तो इसका डी सही होगा, 2500 ईसा पूर्व से 1750 ईसा पूर्व तक। प्रश्न 8, सिन्धु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य भोजन क्या था? तो इसका बी सही होगा, गेहूं और जौ। दोस्तों गेहूं और जौ आपको याद ही रहेगा।
प्रश्न नौ, मांडा नगर किस नदी पर स्थित था? तो इसका ए सही होगा चिनाब नदी। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, ये जो मांडा लिखा हुआ है हम इसे कहते हैं मांगा। जब कोई चीज़ मांगा तो उस पर चिन्ह मार दिया, चिन्ह से चिनाब आप याद रख लेंगे। प्रश्न दस, Harappa के खंडहर किस नदी के तट पर पाए गए हैं? तो इसका बी सही है, रावी नदी। ये तो आपको याद ही रहेगा। प्रश्न ग्यारह, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ा भवन कौन सा है? तो इसका डी सही होगा, धन्यागार। दोस्तों आप इसको ध्यान देंगे, सबसे बड़ा भवन जो है धन्यागार, अन्यागार और ग्रेट ग्रेनरी। दोस्तों ये तीनों ही कहे जाते हैं। धन्यागार मतलब अन्नागार होता है और ग्रेट ग्रेनरी को अन्नागार माने विशाल अन्नागार कहते हैं। तो ये तीनों ही आप ध्यान रखेंगे, मोहनजोदड़ो में सबसे विशाल भवन पाया गया है। प्रश्न बारह, सिन्धु घाटी सभ्यता की लिपि कैसी थी? तो इसका डी सही है, ज्ञात नहीं है। ए तमिल, बी अरबी, सी ब्राह्मी, डी ज्ञात नहीं है। तो दोस्तों इसका डी सही कहेंगे। दोस्तों सिन्धु घाटी सभ्यता की लिपि जो है भावचित्रात्मक थी, आप इसे ध्यान देंगे। प्रश्न तेरह, देवी माता की पूजा संबंधित थी? तो इसका ए सही है, सिन्धु घाटी सभ्यता के साथ। ये तो आपको याद ही रहेगा। प्रश्न चौदह, सिन्धु घाटी के लोगों की एक महत्वपूर्ण रचना निम्नलिखित में से किसकी मूर्ति है? तो इसका बी सही है, नृत्य करती हुई मूर्ति। तो दोस्तों ये आपको याद ही रहेगा, नृत्य करती हुई मूर्ति। प्रश्न पंद्रह, लोथल नामक स्थान पर निम्नोक्त सभ्यताओं में से किसका जहाजी माल घाट था? दोस्तों जहाजी माल घाट का मतलब होता है बंदरगाह। तो किस सभ्यता का बंदरगाह था? तो इसका सी सही होगा, सिन्धु सभ्यता का। प्रश्न सोलह, मोहनजोदड़ो में सबसे बड़ी इमारत कौन सी है? तो इसका डी सही है, ग्रेट ग्रेनरी। दोस्तों अभी जो मैंने आपको प्रश्न ग्यारह में बताया हूँ वही सेम टू सेम ये है, वो हिंदी में लिखा हुआ था और ये अंग्रेजी में है। ग्रेट ग्रेनरी अंग्रेजी में होता है, आप इसे ध्यान देंगे। प्रश्न सत्रह, सिन्धु घाटी की सभ्यता के लोग किसकी पूजा करते थे? तो इसका सी सही होगा, पशुपति की। ये भी आपको याद ही रहेगा। प्रश्न अठारह, सिन्धु घाटी सभ्यता का सबसे बड़ा स्थल कौन सा है? तो इसका ए सही है, मोहनजोदड़ो। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, मोहन के आगे जोड़ दिया तो मोहनजोदड़ो आपको याद हो जाएगा। प्रश्न उन्नीस, हड़प्पा सभ्यता के निवासी थे? तो इसका डी सही होगा, शहरी। दोस्तों ये भी आपको याद ही रहेगा। प्रश्न बीस, हड़प्पा के किस नगर को सिंध का बाग कहा जाता था? तो इसका सी सही होगा, मोहनजोदड़ो को।
सिंधु का नखलिस्तान या बाग हड़प्पा सभ्यता के किस पूरा स्थल को कहा गया है? तो इसका बी सही होगा, मोहनजोदड़ो। दोस्तों ये दोनों प्रश्न सेम टू सेम है, इसके लिए दोनों साथ में ही रख दिया हूँ और मोहनजोदड़ो आपको याद रहेगा। प्रश्न 21, Harappa के निवासी किस खेल में रुचि रखते थे? तो इसका बी सही होगा, शतरंज। प्रश्न 22, Harappa की सभ्यता किस युग की सभ्यता थी? उत्तर, कांस्य युग। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, यहाँ पे Harappa लिखा हुआ है तो कोई भी व्यक्ति किसी चीज़ को हड़प लेता है तो सामने वाला कहता है काश ऐसा नहीं होता, तो काश से कांस्य युग आप याद रख लेंगे। प्रश्न 23, सिन्धु घाटी सभ्यता के लोगों का मुख्य व्यवसाय क्या था? उत्तर, व्यापार। दोस्तों व्यवसाय से व्यापार आप याद रख लेंगे। प्रश्न 24, Harappa का प्रमुख नगर कालीबंगा किस राज्य में है? उत्तर, राजस्थान में। दोस्तों आप इसको ऐसे ध्यान में रखेंगे, ये जो कालीबंगा लिखा हुआ है आप इसे कहेंगे कमाल की बात है कि राजा के स्थान पर था, तो कमाल की बात से कालीबंगा याद रख लेंगे और राजा के स्थान पर राजस्थान आप याद रख लेंगे। प्रश्न 25, Harappa वासियों ने सर्वप्रथम किस धातु का प्रयोग किया? तो इसका बी सही है, तांबे का। दोस्तों तांबा भी आपको याद ही रहेगा। दोस्तों ये सिंधु सभ्यता का पहला पार्ट पूरा होता है। इसके बाद मैं सिंधु सभ्यता का दूसरा पार्ट बना करके वीडियो अपलोड करूंगा। दोस्तों मेरा वीडियो आपको अच्छा लगा होगा तो आप मेरे वीडियो को लाइक कीजिएगा, और भी अच्छा लगा होगा तो कमेंट कीजिएगा, और नहीं भी अच्छा लगा होगा तो डिसलाइक कर सकते हैं दोस्तों। और मेरे साथ अंत तक बने रहने के लिए धन्यवाद। तो चलता हूं दोस्तों, जय हिंद।